नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel VK2 science में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं class eight science NCERT का चैप्टर नंबर फिफ्थ, जो कि है एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट। यानी कि इस चैप्टर में हम एसिड, बेसिस और सॉल्ट के बारे में पूरा डिटेल में अच्छे से लाइन बाय लाइन कवर करने वाले हैं और एक एक लाइन को अच्छे से समझने वाले हैं। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। एसिड्स मीन्स क्या होता है, यानी कि जो अम्ल यानी कि जो तेजाब वगैरह होते हैं हम उन्हें एसिड्स कहते हैं। ठीक है, बेसिस के बारे में बात करेंगे यानी कि कड़वी चीज़ों के बारे में। सॉल्ट के बारे में बात करेंगे यानी कि वो चीज़ें जो नमकीन लगती हैं, यानी कि एसिड का मीन्स होता है खट्टी, बेसिस यानी कि कड़वी चीज़ें और सॉल्ट यानी नमकीन चीज़ें। इसी के बारे में हम अच्छे से पूरा डिटेल में लाइन बाय लाइन पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाँ, we use in our daily life, sorry, we use in our daily life a large number of substance such as lemon, tamarind, common salt, sugar and vinegar. हम ये अपनी रोज़ की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें यूज करते हैं, जैसे लेमन, नींबू, टर्माइंड यानी कि हमारी हल्दी, कॉमन साल्ट यानी कि साधारण नमक, चीनी और सिरका जो घर में उपयोग होते हैं। Do they have the same taste? क्या इन सभी चीज़ों का जो स्वाद है वो समान होता है? सेम टेस्ट यानी कि समान स्वाद। ठीक है, let us recall taste of some edible substance. चलिए कुछ खाने वाली चीज़ों के स्वाद के बारे में समझते हैं। लिस्टेड टेबल 5.1 जो कि टेबल संख्या 5.1 में दिए गए हैं। If you have not tested any this substance, test it now and enter the result in table point five point one में। अगर आपने इन चीज़ें जो टेबल 5.1 में कुछ चीज़ें दी गई हैं अगर इनका टेस्ट नहीं किया है तो आप टेस्ट करें और इस टेबल 5.1 को फिल करें। यानी कि सबसे पहले बात की गई है हमारा लेमन जूस का टेस्ट कैसा होता है। तो हमें पता है लेमन जूस कैसा होता है टेस्ट में, खट्टा, ऑरेंज भी खट्टा होता है, और जो विनेगर है, दही है, ये सब खट्टे हैं। ठीक है, टर्माइंड है खट्टी है, शुगर मीठी है, कॉमन साल्ट नमकीन है, आंवला खट्टा है, बेकिंग सोडा, ठीक है, ग्रेप्स, अनराइप्ड मैंगो, कुकुम्बर, ये इनमें सारी खट्टी और मीठी और नमकीन चीज़ों की लिस्ट है। तो हम अच्छे से जानते हैं कि ये जो जिसके नाम दिए हुए हैं इन चीज़ों को हमने पहले भी टेस्ट कर रखा होगा अपनी लाइफ में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और समझते हैं अच्छे से। यू फाइंड दैट, आपने पाया, you find that some of these substance taste sour, यानी कि आपने देखा कि जो हमने चीज़ें भी टेबल पाँच पॉइंट पाँच दशमलव एक में जो पढ़ा, उनका किसी का जो स्वाद था वो खट्टा था, सम का जो था कुछ जो थे वो कड़वे थे, बिटर यानी कि सम जो कुछ थे जो मीठे थे यानी कि मीठे, ठीक है। सम टेस्ट सॉल्टी और कुछ का जो स्वाद था वो नमकीन था। आशा करता हूँ दोस्तों आपको एक एक चीज़ की हिंदी अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है। एसिड्स एंड बेसिस, आप समझते हैं कि एसिड्स और बेसिस होते क्या हैं और हम उन्हें अच्छे से कैसे पहचान सकते हैं। तो देखिए कर्ड यानी कि जो दही, लेमन जूस यानी कि नींबू का रस, ठीक है, ऑरेंज जूस यानी कि संतरे का रस, एंड विनेगर टेस्ट श्योर यानी कि विनेगर यानी सिरका, इन सभी का स्वाद जो है वो खट्टा देखने को मिलता है। जब भी हम इन्हें चखते हैं या खाते हैं तो इनका स्वाद जो है वो कैसा होता है बच्चों, खट्टा, ठीक है। These substances taste sour because they contain acid, और इनका जो स्वाद खट्टा होता है वो किस लिए होता है, क्योंकि उनके अंदर एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, the chemical nature of such substance is acidic, यानी कि वो सबस्टेंसेस जो खाने में खट्टे लगते हैं उन्हें हम इंग्लिश में एसिडिक कहते हैं, ठीक है। The word acid comes from Latin word, जो एसिड शब्द है वो लैटिन शब्द से आता है, विच मीन्स श्योर, जिसका अर्थ होता है खट्टे, खट्टा, ठीक है। The acid acid in this substance are natural acids, ठीक है। जो एसिड होता है इन सबस्टेंस में वो नेचुरल यानी कि प्राकृतिक एसिड होता है, ठीक है। एसिड को हिंदी में अम्ल कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं व्हाट अबाउट बेकिंग सोडा, जो बेकिंग सोडा है, ठीक है, उसके बारे में क्या बात होती है, उससे हम क्या समझते हैं, ठीक है। What do you baking, what about baking soda, यानी कि बेकिंग सोडा के बारे में आप क्या समझेंगे। Does it also taste sour, क्या इसका भी जो टेस्ट है वो श्योर होता है, श्योर यानी खट्टा। इफ नॉट, अगर नहीं होता है तो व्हाट इज इट्स टेस्ट, अगर इसका जो स्वाद है वो खट्टा नहीं होता है तो कैसा होता है आपको बताना है, पता लगाना है कि जो हमारा बेकिंग सोडा है वो टेस्ट में कैसा होता है, ठीक है। Since it does not taste sour it means, अगर इसका मतलब इसका जो स्वाद है वो खट्टा नहीं है तो इसका मतलब होता है that it has no acid in it, इसका मतलब ये है कि उसके अंदर एसिड प्रेजेंट नहीं है। It is bitter in taste, अगर वो कड़वा है तो if you rub its solution between finger, तो इसके सॉल्यूशन को आप उंगलियों के बीच में रगड़ेंगे, इट फील सोफी, तो कैसा सोफी यानी कि साबुन के जैसा हमें लगेगा। Generally substance like this which are bitter in taste feel soapy, यानी कि वो सबस्टेंसेस जो कड़वे होते हैं स्वाद में, वो सोफी होते हैं, मतलब साबुन की तरह बहुत ज़्यादा चिकने होते हैं, ठीक है। टचिंग नॉन एज बेसिस, यानी कि वो सभी चीज़ें जो टेस्ट में कड़वी होती हैं और जिन्हें छूने पर साबुन के जैसा हमें फील होता है, तो वो सभी चीज़ें क्या कहलाती हैं, बेसिस, ठीक है। The nature of such substance said to be basic, यानी कि कड़वी चीज़ों का जो नेचर होता है उसे हम बेसिक कहते हैं, ठीक है। आगे पढ़ते हैं डिटेल में। If we can not taste every substance how do find its nature. मान लीजिए हम बहुत सी चीज़ों को तो टेस्ट करके बता सकते हैं, ठीक है, कि कड़वी है, खट्टी है, नमकीन है, लेकिन कुछ ऐसे भी सामान होते हैं जिन्हें हम टेस्ट करके नहीं बता सकते, तो हम उन्हें कैसे पता लगाएँगे, यही समझने वाले हैं। स्पेस, हाँ, if we can taste every, if we can not taste every substance how do we find its nature, तो हम इसका नेचर कैसे पता लगाएँगे। Special types of substance are use to taste, तो इसके लिए स्पेशल प्रकार का सब्सटेंस का यूज किया जाता है। Whether a substance is acidic और बेसिक, ये पता लगाने की कोई सब्सटेंस एसिडिक है या फिर बेसिक है, ठीक है। This substance are known as indicator, और इन्हीं सब्सटेंस को हम इंडिकेटर्स कहते हैं। यानी कि किसी चीज़ का नेचर पता लगाने के लिए कि एसिड है वो बेसिक है, ठीक है, या फिर एसिड बेस या फिर सॉल्ट है, तो ये इंडिकेटर से भी हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। The indicators change their colour when added to a solution containing acidic base और सब्सटेंस, ठीक है। अब जब हम किसी इंडिकेटर को ऐड करते हैं किसी सॉल्यूशन में, जो चाहे वो एसिडिक हो चाहे वो बेसिक हो, ठीक है, तो उसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। टर्मरिक लिटमस, ठीक है, सबसे पहले टर्मरिक लिटमस को समझते हैं। चाइना रोज पेटल्स, गुड़हल, ठीक है, are some of natural occurring indicator, यानी कि इन इनको भी हम उसके सॉल्यूशन में डुबो करके पता लगा सकते हैं, उनका अगर जो कलर है वो चेंज हो जाए, ठीक है। डू you know, क्या आप जानते हैं नेम ऑफ एसिड, ठीक है, एसिटिक एसिड जो है वो विनेगर में पाया जाता है। फॉर्मिक एसिड एंट यानी कि चींटी जो है उसमें पाया जाता है। Citric acid citrus fruit orange lemon में पाया जाता है। एसिटिक एसिड कर्ड यानी कि दही में पाया जाता है। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि किस भोजन में कौन सा जो है एसिड पाया जाता है, ठीक है। ऑक्सैलिक एसिड की बात करें तो स्पिनच में पाया जाता है। एस्कोर्बिक एसिड की बात करें तो आंवला और साइट्रस यानी कि खट्टे फ्रूटों में पाया जाता है। टार्ट्रिक एसिड की बात करें तो टर्माइंड ग्रेप्स और अनराइप मैंगो में भी पाया जाता है, ठीक है। और आगे समझते हैं अच्छे से। All these acid, all the acid mention above occur in nature, ये सभी जो एसिड ऊपर दिए गए हैं जिनके नाम, वो सभी हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं, यानी कि नेचर से प्राप्त होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं name of bases. Calcium hydroxide जो लाइम वाटर में देखने को मिलता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड विंडो क्लीनर के रूप में यूज किया जाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉप में देखने को मिलता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सॉप में देखने को मिलता है, magnesium hydroxide milk of magnesia में हमें देखने को मिलता है। चलिए आगे समझते हैं दोस्तों। अब बात करेंगे नेचर नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस, यानी कि हमारे आसपास कौन कौन से नेचुरल इंडिकेटर प्रेजेंट रहते हैं, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि कोई भी चीज़ एसिड बेसिस बेस एसिड या बेसिक कैसी है। नेचुरल इंडिकेटर्स अराउंड अस, यानी कि हमारे आसपास कौन कौन से नेचुरल इंडिकेटर्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। लिटमस ए नेचुरल डाई, यानी कि लिटमस क्या है, एक प्राकृतिक डाई है। The most commonly use natural indicator is litmus, तो यानी कि सबसे ज़्यादा यूज किए जाने वाला जो नेचुरल इंडिकेटर है वो है लिटमस, ठीक है। It is extracted from lichen, यानी कि इसे लाइकन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। फिगर 5.a में इसे दिखाया गया है नीचे। It has a mauve purple colour in distilled water, इसका जो कलर है वो मुए पर्पल कलर होता है, ये यहाँ से प्राप्त होता है हमें क्या, हमारा लिटमस, ठीक है, लाइकन से। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा लाइकन से, ठीक है। आगे समझते हैं दोस्तों, ठीक है। हाँ, the most commonly used natural indicator is litmus, ठीक है। ज़्यादा से यूज होने वाले जो कॉमनली इंडिकेटर्स हैं वो लिटमस हैं। इट एक्सट्रैक्ट फ्रॉम लाइकन, यानी कि इसे हमें लाइकन से प्राप्त किया जाता करते हैं पानी से। It has more purple colour in distilled water, इसका कलर जो है पर्पल होता है। When added to a acidic solution, जब इसमें कोई एडेड सॉल्यूशन ऐड करते हैं हम एसिडिक, तो it turn red when added to basic solution, यानी कि इसका जो कलर है वो रेड हो जाता है जब बेसिक सॉल्यूशन यूज किया जाता है, ठीक है। रेड कब होता है, जब इसमें हम एसिडिक सॉल्यूशन ऐड करते हैं, और जब ऐड करते हैं basic solution it turn blue, तो ये ब्लू हो जाता है। It available in form of a solution, ये हमें एक सॉल्यूशन की फॉर्म में प्राप्त होता है। और in the form of strip a paper, और इसे हम पेपर की स्ट्रिप्स में भी मार्केट में खरीद सकते हैं। नॉन एज लिटमस पेपर, जिससे जिसका नाम है litmus paper. Generally it is available as red and blue litmus paper. सामान्यतः ये रेड कलर का और ब्लू कलर का लिटमस पेपर हमें मार्केट में मिल जाता है। दोस्तों आशा करता हूँ आपको एक एक लाइन बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गई होगी, जिससे आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो चलिए इस वीडियो में दोस्तों इस एक्टिविटी को भी समझ लेते हैं, यानी कि इस एक्टिविटी में क्या हमें समझना है, यानी कि क्या करना है। चलिए एक्टिविटी 5.1 क्या कह रही है, mix some water with lemon juice, यानी कि नींबू पानी के साथ में कुछ वाटर को ऐड कर लीजिए। इन्हें प्लास्टिक कप, टम्बलर और टेस्ट ट्यूब, या कोई प्लास्टिक कप हो, टम्बलर हो या फिर कोई टेस्ट ट्यूब हो, ठीक है। Put a drop of above solution on the strip, put a drop of above solution, और फिर हमारे सॉल्यूशन को, ठीक है, स्ट्रिप पर लेकर के कहाँ कर दिए, red litmus paper with the help of a dropper, ठीक है, ड्रॉपर की हेल्प से इसे उस पर डाल दीजिए। It Is there any change in colour, क्या उसके बदलाव में, उसके कलर में कोई बदलाव आया? Repeat the same exercise with the blue litmus paper. इसी एक्सरसाइज को ब्लू लिटमस यानी कि मार्केट से आपको दो रेड एंड ब्लू लिटमस खरीदने हैं और फिर आपको एसिडिक और बेसिक सॉल्यूशन बनाने हैं और उन लिटमस पेपर पर उनकी ड्रॉप्स को डालना है। तो अगर जो कलर चेंज होगा वो पता चलेगा कि इसका नेचर कैसा है, एसिडिक या basic. Note down if there any change colour, ठीक है, फिर नोट करना है कि उनके कलर में कोई बदलाव हो रहा है, ठीक है। हाँ, perform the same activity with the following substance, इसी एक्टिविटी को इन जो नीचे सबस्टेंसेस के नाम दिए हैं इनके साथ परफॉर्म कीजिए। टेप वाटर यानी कि नल का नॉर्मल पानी, डिटर्जेंट सॉल्यूशन यानी कि साबुन घुला हुआ पानी, aerated acid, drink soap solution, ठीक है, ड्रिंक जो एरेटेड ड्रिंक होती हैं, सोप का यानी कि साबुन का जो घुला हुआ, शैम्पू, कॉमन साल्ट यानी कि साधारण नमक, sugar solution, vinegar sol, baking soda solution, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, इन सब में को ड्रॉप करके इन पर देखना है। Washing soda solution, lime water, if possible make solution is distilled water, हो सके कि डिस्टिल्ड वाटर भी आपके पास मौजूद हो, ठीक है। Record your observation in table 5.2, और फिर अपने पूरे ऑब्जर्वेशन को आपको टेबल 5.2 में भरना है, ठीक है। आगे देखते हैं। In your table are there any substance on which litmus has no effect, या आपकी टेबल में कोई ऐसा भी सब्सटेंस है जिससे लिटमस से उस पर कोई इफेक्ट ना हुआ हो, ठीक है। नेम दो सब्सटेंस, फिर उस, उस सब्सटेंस का आपको नाम लिखना है। The solution which do not change the colour either red और blue litmus are known as neutral, यानी कि वह सॉल्यूशन जो हमारा कोई लिटमस का कोई भी कलर चेंज नहीं करता है उन्हें हम न्यूट्रल सॉल्यूशन कहते हैं, ठीक है। These substance are neither acidic और बेसिक, इस प्रकार के सॉल्यूशन जिससे हमारे नेचुरल इंडिकेटर लिटमस का कलर चेंज नहीं होता है वो ना तो एसिडिक होते हैं ना ही बेसिक होते हैं, वो होते हैं हमारे न्यूट्रल, ठीक है। आशा करता हूँ दोस्तों यहाँ तक आपको अच्छे से एक एक लाइन समझ में आ गई होगी। चलिए आगे समझते हैं अब क्या है। फिलहाल फिलहाल तो आपको इस टेबल को फिल करना है, ठीक है। उसके बाद आगे कुछ दिया हुआ है नहीं, इसके बाद अगले टॉपिक में हम पढ़ेंगे turmeric is another natural indicator. यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे अपने पार्ट नंबर 2 में वीडियो को। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।